क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में नोबेल पारितोषिक 2020 की घोषणा की गई और नोबेल पुरस्कार विश्व का सबसे श्रेष्ठ पारितोषिक माना जाता है। मेडिसिन क्षेत्र में किसको यह सम्मान मिला है, यदि आपको नहीं पता है तो यह वीडियो ध्यान से देखिए। मिष्टी मुखर्जी का निधन हो गया है। मिष्टी मुखर्जी कौन थी और गांधी बापू ने आज ही के दिन यानी कि 7 अक्टूबर को एक पत्रिका का शुभारंभ किया था। इस पत्रिका का नाम क्या है, यदि आपको नहीं पता है तो वीडियो लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 किसको प्रदान किया गया? नोबेल पुरस्कार 2020 जिसकी घोषणा की गई है 2020 में नोबेल पुरस्कार मेडिसिन के क्षेत्र में Harvey J Alter, Charles M Rice, Michael Houghton तीनों को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपर्युक्त सभी। लेकिन चिकित्सा के नोबेल पुरस्कार की बात करें तो यहां आप इमेज में देखिए, और तीनों यहां जो साइंटिस्ट है उन्होंने एक महत्वपूर्ण खोज की है। क्या? हिपेटाइटिस सी वायरस की खोज की है और इसी के संदर्भ में इस तीनों वैज्ञानिकों को 2020 का मेडिसिन क्षेत्र का नोबेल पारितोषिक दिया गया। तो अमेरिका के हार्वे जे ऑल्टर, यहां देख सकते हैं हार्वे जे ऑल्टर और चार्ल्स एम राइस, दूसरे नंबर के चार्ल्स एम राइस जो यहां लास्ट में है वो भी अमेरिका से है, और इसके साथ ब्रिटेन के माइकल हाउटन, यहां देख सकते हैं बीच में माइकल हाउटन को दिया गया है यह महत्वपूर्ण पुरस्कार। लेकिन किस महत्वपूर्ण खोज के लिए यह पुरस्कार दिया जाएगा, तो याद रखो हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए यह सम्मान प्राप्त हुआ है। और विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार दुनिया भर में 7 करोड़ से अधिक हेपेटाइटिस रोगी है, जिनमें से हर वर्ष 4 लाख लोगों की जान जाती है। और इ-, इनके संदर्भ में महत्वपूर्ण खोज की है हेपेटाइटिस सी वायरस की, और इसलिए ऐसे महत्वपूर्ण खोज के लिए इन तीनों व्यक्तियों को यह सम्मान प्राप्त हुआ है। और नोबेल समिति के प्रमुख थॉमस पर्लमैन ने स्टॉकहोम में पुरस्कार विजेताओं के नामों की घोषणा की। और इस प्रतिष्ठित पुरस्कार में क्या प्रदान किया जाता है? एक स्वर्ण पदक, इमेज में देख सकते हैं, इसी के साथ ग्यारह लाख अठारह हजार डॉलर से अधिक की राशि प्रदान की जाती है। और महत्वपूर्ण नोबेल पुरस्कार की बात करें तो इनसे जुड़े हुए इस महानुभाव की याद में यह पुरस्कार प्रतिवर्ष दिया जाता है। और हाल ही में कोविड 19 महामारी के चलते जब यह चिकित्सा क्षेत्र के जो नोबेल पुरस्कार है वो काफी मोस्ट इंपोर्टेंट है और इसलिए तीनों के नाम याद रखने हैं और वो किस देश से बिलोंग करते हैं वो भी आपको याद रखना है। चलिए नोबेल पुरस्कार की बात करें तो नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में वर्ष 1901 में शुरू किया गया यह शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान और अर्थशास्त्र क्षेत्र में विश्व का सर्वोच्च पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो कितने क्षेत्रों में? छह क्षेत्रों में यह नोबेल पुरस्कार प्रदान किया जाता है और अगले दिनों में यह जो अन्य क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार है इसकी भी घोषणा की जाएगी। तो दोस्तों यह आपको याद रखना है और आने वाले करंट अफेयर में वो भी मैं आपको बताऊंगा। दूसरा क्वेश्चन, भारत में प्रतिवर्ष 4 से 10 अक्टूबर की समयावधि को निम्न में से किस सप्ताह के रूप में मनाया जाता है? दोस्तों 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर को वन्य जीव सप्ताह मनाया गया और 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक के यह समयावधि को किस सप्ताह? विश्व अंतरिक्ष सप्ताह के रूप में मनाया जाता है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है वर्ल्ड स्पेस वीक, जो 4 अक्टूबर से लेकर 10 अक्टूबर तक मनाया जाता है। यहां आप इमेज में पढ़ सकते हैं वर्ल्ड स्पेस वीक कब मनाया जाता है? 4 से 10 अक्टूबर। तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 6 दिसंबर 1999 को वर्ल्ड स्पेस वीक को किसके द्वारा घोषित किया गया था? संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा इस वीक को घोषित किया गया। और 2020 के यह वर्ल्ड स्पेस वीक की थीम क्या रखी गई है वो हमारे लिए most important question, satellites improve life. क्या? सैटेलाइट्स इंप्रूव लाइफ, जो 2020 के यह महत्वपूर्ण सप्ताह की थीम रखी गई है। और यह तारीखें पहली कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक 1 के 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को लॉन्च होने और 10 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को चंद्रमा और अन्य आकाशीय वस्तुओं सहित बाहरी अंतरिक्ष की खोज में एक नई सफलता पाई गई और इसीलिए वर्ल्ड स्पेस वीक मनाया जाता है प्रतिवर्ष 4 से 10 अक्टूबर तक। तीसरा क्वेश्चन, भारत ने supersonic missile assisted release of torpedoes यानी कि स्मार्ट का सफलतापूर्वक परीक्षण कहां से किया? दोस्तों supersonic missile assisted release of torpedo, short में बोले तो स्मार्ट, स्मार्ट का सफलतापूर्वक परीक्षण हमारे भारत देश की डीआरडीओ ने ओडिशा तट पर व्हीलर द्वीप से किया है और व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है, वो भी आपको याद रखना है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए।
और supersonic missile assisted release of torpedo यानी कि स्मार्ट्स। तो यह एक ऐसा सिस्टम है जिसमें टॉर्पीडो के साथ मिसाइल भी होती है। क्या? टॉर्पीडो के साथ मिसाइल भी होती है। और डीआरडीओ ने बताया है कि यह परीक्षण के दौरान मिसाइल लक्षित दूरी और ऊंचाई तक गई तथा अन्य सभी लक्ष्यों पर पूरी तरह से खरी उतरी है। और यह एक तरफ की सुपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल है। क्या है? एक तरह की सुपरसोनिक एंटी शिप मिसाइल है और इसका सफल परीक्षण किया है हमारे डीआरडीओ ने। और डीआरडीओ की बात करें तो हमारे डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई और डीआरडीओ हमारे किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। ऐसे ही महत्वपूर्ण फैक्ट मैंने आपको कई बार बताए। यदि आप daily current affair का वीडियो हमारा देख रहे हैं तो आपको याद ही होगा, नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। चौथा क्वेश्चन, आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने अपने ई वाणिज्य प्लेटफॉर्म पर on border street food vendors के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? हमारे इस मंत्रालय ने ई वाणिज्य प्लेटफॉर्म पर on border street food vendors यानी कि कोई भी आप यदि खाना मंगाना चाहते हैं तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं और आपके घर पर यह खाना पहुंच जाएगा। और हमारे इस मंत्रालय ने हाल ही में स्विगी के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है स्विगी। और इस समझौते का उद्देश्य स्ट्रीट फूड वेंडर्स को हजारों उपभोक्ताओं तक ऑनलाइन पहुंच बनाने और अपना कारोबार बढ़ाने की सुविधा देना है। और आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय तथा स्विगी अहमदाबाद, चेन्नई, दिल्ली, इंदौर और वाराणसी में ऑन बॉर्डर 250 वेंडरों के जरिए प्रायोगिक कार्यक्रम चलाएगा और यदि सफलता मिलती है तो और भी अन्य शहरों में यह कार्यक्रम चलाया जाएगा। और बात करते हैं स्विगी, तो स्विगी की स्थापना कब हुई थी? वर्ष 2014 में। स्विगी का हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? कर्नाटक के बेंगलुरु में। और स्विगी के स्थापक तीन यह व्यक्ति है जिसके नाम है राहुल जैमिनी, नंदन रेड्डी और श्री हर्ष मजेठी। तीनों ने मिलकर ये स्विगी की स्थापना की थी। पांचवा क्वेश्चन, टेलर नामक एक अंग्रेज अफसर पर गोली किसने चलाई थी? दोस्तों यदि आपको पढ़ने में ऐसा लगता है कि यह हमारी हिस्ट्री से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, लेकिन टेलर नामक एक अंग्रेज अफसर पर गोली चल किसने चलाई थी? हमारी भारत देश की एक महिला क्रांतिकारी, जो क्रांतिकारियों में दुर्गा भाभी के नाम से जानी जाती थी, उन्होंने एक टेलर नामक अंग्रेज अफसर पर गोली चलाई थी। और इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है दुर्गा भाभी।
और हमारी इंडियन फ्रीडम फाइटर दुर्गा भाभी सुर्खियों में क्यों रही? क्योंकि आज ही दुर्गा भाभी का जन्मदिवस है। तो चलिए दुर्गा भाभी के बारे में मैं आपको बताता हूं। चंद्रशेखर आजाद के अनुरोध पर दी फिलोसॉफी ऑफ बम दस्तावेज तैयार करने वाले क्रांतिकारी भगवती चरण बोहरा की पत्नी दुर्गावती बोहरा क्रांतिकारियों के बीच दुर्गा भाभी के नाम से मशहूर थी। और सुर्खियों में क्यों आई? क्योंकि दुर्गावती देवी का जन्म 7 अक्टूबर 1907 को इलाहाबाद में हुआ था और हमारे दुर्गा भाभी की मृत्यु 15 अक्टूबर 1999 में गाजियाबाद में हुई थी। और भारत के स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों की एक प्रमुख सहयोगी रही थी दुर्गा देवी, दुर्गावती देवी। और सन 1927 में लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए लाहौर में बुलाई गई बैठक की अध्यक्षता दुर्गा भाभी ने की थी। और इसमें डिसीजन लिया गया कि मुंबई के जो जनरल अफसर है टेलर, इस पर गोली चलाएगा कौन, तो दुर्गा भाभी ने यह गोली चलाई थी। छठा क्वेश्चन, हाल ही में जनरल मनोज मुकुंद नरवणे किस देश की दो दिवसीय यात्रा की? हमारे भारत देश के थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे हाल ही में दोस्तों हमारे पड़ोसी देश यानी कि म्यांमार की दो दिवसीय यात्रा पर थे। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है म्यांमार। और म्यांमार में हमने कोविड 19 के चलते कुछ ऐसी दवाइयां भी उपलब्ध कराई वो कोविड 19 से लड़ सके। तो क्या बात है, कोविड 19 महामारी के खिलाफ लड़ाई में म्यांमार को सहायता के तौर पर भारत के सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे और विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने आज रेमडेसिविर की 3000 शीशियां सौंपी। किस देश को दोस्तों? बांग्ला, म्यांमार देश को। और यात्रा का उद्देश्य क्या था? संपर्क, रक्षा और सुरक्षा सहित कई क्षेत्रों में संबंधों का विस्तार करना इस हमारी मुलाकात का प्रमुख उद्देश्य था। और दोस्तों मैंने आपको दो दिन पहले ही बताया था कि सितवे बंदरगाह भारत की सहायता से किस देश में विकसित किया जा रहा है, तो वो भी म्यांमार में। और जो उसके बारे में मैंने आपसे क्वेश्चन भी पूछा था तो आपको अच्छी तरह याद ही होगा। हाल ही में प्राणी मित्र पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में प्राणी मित्र पुरस्कार किसको प्रदान किया गया? प्राणी मित्र पुरस्कार प्रदान किया गया है गुरुनाथ नरवेकर, डॉक्टर राजेश महापात्रा और डॉक्टर अतुल गुप्ता। इन तीनों को, कुल चार व्यक्तियों को यह प्राणी मित्र पुरस्कार प्रदान किया गया है।
यानी कि हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। और इस पुरस्कार की बात करें तो देखो, प्राणी मित्र पुरस्कार प्रदान किसने किए वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है। तो याद रखो, प्राणी मित्र पुरस्कार श्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने प्रदान किए। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, प्रकाश जावड़ेकर जी हमारे किस मंत्रालय के मंत्री है? केंद्रीय पर्यावरण मंत्री है। और वन्य जीव सप्ताह कब मनाया गया? दोस्तों 2 से 8 अक्टूबर वन्य जीव सप्ताह मनाया गया। और केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के प्राणी मित्र पुरस्कार की जो घोषणा की गई है, तो इस वर्ष 2020 में 4 लोगों को यह सम्मान दिया गया है। और यह 4 लोग कौन-कौन थे वो आपको पता होना चाहिए। मुंबई के चिड़ियाघर के एनिमल कीपर गुरुनाथ नरवेकर, इसी के साथ ओडिशा के नंदनकानन बायोलॉजिकल पार्क के बायोलॉजिस्ट नाम है डॉक्टर राजेश महापात्र, और इसी के साथ साथ हमारे दो और महानुभाव, भोपाल के वन विहार नेशनल पार्क के वेटरनरी डॉक्टर अतुल गुप्ता और चेन्नई स्थित अरिंगर अन्ना जूलॉजिकल पार्क की उप निदेशक सुधा रमन। इन चारों व्यक्तियों को यह प्राणी मित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने चिड़ियाघरों के प्रयास को प्रदर्शित करने वाली एक फिल्म भी प्रदर्शित की गई। और इस अवसर के दौरान पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं का आर्थिक मूल्यांकन, राष्ट्रीय प्राणी उद्यान शीर्षक से एक रिपोर्ट भी जारी की है हमारे प्रकाश जावड़ेकर जी ने। आठवां क्वेश्चन, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? दोस्तों हमारे सिख समुदाय से जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। और हाल ही में यह क्वेश्चन सुर्खियों में क्यों आया, मैंने सेट क्यों किया? क्योंकि गुरु गोविंद सिंह जिसका निधन यानी कि निर्वाण आज ही के दिन 7 अक्टूबर को हुआ था। कहीं पर हमें 17 अक्टूबर मिली है तो कहीं पर 7 अक्टूबर। दोस्तों जो भी है, लेकिन हिस्ट्री से जुड़ा हुआ यह क्वेश्चन हाल ही में सुर्खियों में है, तो याद रखो 7 अक्टूबर 1708 गुरु गोविंद सिंह जो सिखों के 10वें गुरु थे, उनका दोस्तों निधन हो गया था। और खालसा पंथ की स्थापना की थी गुरु गोविंद सिंह ने। और पाहुल नामक एक त्योहार भी चलाया गया था गुरु गोविंद सिंह के शासनकाल में। और जफरनामा जो पत्रों का संकलन है वो भी गुरु गोविंद सिंह ने किया था। तो यह फैक्ट आपको याद रखने हैं। और साथ-साथ याद रखो, गुरु गोविंद सिंह ने सिखों की पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब को पूरा किया तथा उन्हें गुरु के रूप में सुशोभित भी किया। और उन्हें दरबार में 52 कवियों तथा लेखकों की उपस्थिति रहती थी। जी हां दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह के दरबार में 50 से भी ज्यादा बावन कवियों तथा लेखकों की उपस्थिति रहती थी और इसीलिए उन्हें संत सिपाही भी कहा जाता था। गुरु गोविंद सिंह को संत सिपाही भी कहा जाता था और वो भक्ति तथा शक्ति अद्वितीय संगम के थे यह सिख गुरु। नवा क्वेश्चन, निम्न में से किस पत्रिका का संबंध महात्मा गांधी जी के जीवन से नहीं है? दोस्तों हमें यहां पूछा गया है कि महात्मा गांधी के जीवन से जुड़ी हुई कौन सी पत्रिका नहीं है। और दोस्तों इसी पैटर्न के Examination में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और जब हमारे भारत में इंडियन जो मूवमेंट है उनके बारे में बहुत से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और खास तौर पर उस समय हमारे भारत देश में जो पत्रिकाएं चलाई गई उनके बारे में। तो दोस्तों आपने पढ़ा होगा तो आंसर पता होगा कि किस पत्रिका का संबंध महात्मा गांधी के जीवन से नहीं है। Young India, Harijan, Navjivan, Indian Struggle. जी हां दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर है इंडियन स्ट्रगल, क्योंकि इंडियन स्ट्रगल नामक पत्रिका हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा चलाई गई थी और यंग इंडिया, हरिजन, नवजीवन, इन जो तीनों पत्रिकाएं थी वो हमारे पूज्य बापू ने चलाई थी। और हाल ही में मैंने यह क्वेश्चन सेट क्यों किया, क्योंकि 7 अक्टूबर 1919 के दिन गांधी जी की नवजीवन पत्रिका प्रकाशित की गई थी। जी हां दोस्तों, आज ही के दिन 1919 में गांधी जी की नवजीवन पत्रिका प्रकाशित की गई थी और इसीलिए मैंने यह क्वेश्चन आपको बताया। और स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित पत्र और पत्रिकाएं की बात करें तो Young India, Harijan, Navjivan, Hind Swaraj, my experiment with truth, यह सभी महात्मा गांधी जी की पत्रिका या तो पत्र या तो पुस्तिकाएं हैं। लेकिन इंडियन स्ट्रगल जो पत्रिका है वो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा चलाई गई थी। क्लियर। दसवां क्वेश्चन, जीएसटी परिषद की बयालीसवीं बैठक कहां आयोजित की गई? दोस्तों कोविड 19 के चलते भारत देश में हाल ही में यह जब आर्थिक महामंदी चल रही है तो उसी के तर्ज पर यह जीएसटी की जो मीटिंग है वो काफी मायने रखती है। जीएसटी परिषद की बयालीसवीं बैठक हाल ही में हमारी भारत देश की कैपिटल बोले तो नई दिल्ली में आयोजित की गई। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नई दिल्ली। लेकिन इनसे जुड़े हुए और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। जीएसटी परिषद की बयालीसवीं बैठक नई दिल्ली में कब आयोजित की गई? 5 अक्टूबर 2020 को। और इस बैठक की अध्यक्षता किसने की? हमारे भारत देश की वर्तमान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस बयालीसवीं जीएसटी परिषद की अध्यक्षता की। और इस वक्त हमारे वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर भी उपस्थित थे, जो यहां आप इमेज में देख सकते हैं। और वित्त मंत्रालय के सूत्रों ने बताया है कि 21 राज्यों ने जीएसटी राजस्व घाटे की भरपाई के लिए रिजर्व बैंक से सत्तानवे हजार करोड़ रुपए उधार लेने का एक विकल्प भी चुना है और यह बात कही है हमारे वित्त मंत्रालय ने। ग्यारहवां क्वेश्चन, हाल ही में राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2020 के विजेता कौन बने? दोस्तों एक ऐसा ही नोबेल पारितोषिक जैसा ही सम्मान प्राप्त एक अवार्ड है जिसका नाम है द राइट लाइवलीहुड अवार्ड और 2020 के विजेता बने हैं Ales Bialiatski, Nasrin Sotoudeh, Bryan Stevenson, तीनों यानी कि उपर्युक्त सभी को यह राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है उपर्युक्त सभी। लेकिन राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2020 यह क्या है? तो याद रखो, राइट लाइवलीहुड अवार्ड को स्टॉकहोम में विकल्प नोबेल पुरस्कार के रूप में भी जाना जाता है, यानी कि नोबेल पुरस्कार के विकल्प के रूप में भी इस अवार्ड को जाना जाता है। और किस क्षेत्र में योगदान देने वाले को यह सम्मान दिया जाता है? तो याद रखो, समानता, लोकतंत्र, न्याय और स्वतंत्रता के लिए दिए गए योगदान के लिए यह राइट लाइवलीहुड अवार्ड दिया जाता है। और हाल ही में चार व्यक्तियों को यह सम्मान प्राप्त हुआ है, तो इनके भी हमें नाम जान लेना चाहिए। तो याद रखो, चार कार्यकर्ता को यह पुरस्कार प्रदान किया गया 2020 में। बेलारूस के एलेस बालियात्स्की, यहां आप दोस्तों देख सकते हैं चारों यह महानुभाव, इनमें से बेलारूस के एलेस बालियात्स्की बेलारूस में लोकतंत्र की स्थापना के लिए योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। और ईरान के नसरीन सोतोडे, यहां आप देख सकते हैं ईरान के नसरीन सोतोडे को यह ईरान में मानव अधिकारों के लिए उनके योगदान के लिए यह प्राप्त हुआ है सम्मान। और इसके अलावा दो और महानुभाव की बात करें, संयुक्त राज्य अमेरिका के यह ब्रायन स्टीवेंसन, क्या नाम है? ब्रायन स्टीवेंसन, वो आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार के लिए यह 2020 के राइट लाइवलीहुड अवार्ड से सम्मानित किया गया। और चौथी एक लेडीज है, नाम है निकारागुआ के लोटी कनिंघम ब्रैन। स्वदेशी भूमि और समुदायों को शोषण से बचाने में उनके योगदान के लिए यह पुरस्कार इस महिला को प्राप्त हुआ है। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में मिष्टी मुखर्जी का दोस्तों निधन हो गया, वे कौन थी? मिष्टी मुखर्जी सिर्फ 27 साल की एक बॉलीवुड एक्ट्रेस थी। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, अभिनेत्री, नाम है मिष्टी मुखर्जी। और दोस्तों किडनी फेलियर की वजह से मिष्टी मुखर्जी का सिर्फ 27 साल में निधन हो गया है। यहां पढ़ सकते हैं एक्ट्रेस मिष्टी मुखर्जी का 27 साल की उम्र में निधन। क्यों निधन हो गया? क्योंकि उनकी किडनी थी वो फेल हो गई थी। और मिष्टी मुखर्जी बॉलीवुड की एक जानी मानी अभिनेत्री, उन्होंने कई हिंदी, बंगाली और तेलुगु फिल्मों और म्यूजिक वीडियो में अपना अभिनय किया था।
और मिष्टी मुखर्जी ने 2012 में फिल्म लाइफ की तो लग गई के साथ बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की। और सुभाष घई की 2014 की फिल्म कांची द अनब्रेकेबल, क्या नाम है, कांची द अनब्रेकेबल में मुख्य अभिनेत्री के रूप में काम किया था, लेकिन हाल ही में इसका देहावसान हो गया है। तेरहवां क्वेश्चन, हाल ही में क्वाड के विदेश मंत्रियों की कूटनीतिक वार्ता कहां आयोजित की गई? हमारे भारत देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर भी इस क्वाड की इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए गए। वो दोस्तों जापान के टोक्यो में गए। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, टोक्यो में यह क्वाड के विदेश मंत्रियों की कूटनीतिक वार्ता आयोजित की गई। और क्वाड नाम के इस चतुर्भुजीय संगठन में हिंद प्रशांत क्षेत्र के चार देश भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। भारत की तरफ से विदेश मंत्री एस जयशंकर और अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने इसमें हिस्सा लिया, शामिल हुए। यहां देख सकते हैं दोस्तों, हमारे भारत देश के एस जयशंकर और अमेरिका के विदेश मंत्री ऐसे माइक पोम्पियो इसमें शामिल हुए। और कोरोना वायरस महामारी की शुरुआत के बाद से टोक्यो द्वारा आयोजित यह पहला मंत्री स्तरीय सम्मेलन होगा। और यह क्वाड सम्मेलन में चार देश कौन-कौन से शामिल है वो आपको याद रह गया होगा, जापान, इंडिया और दोस्तों यहां अमेरिका और चौथा है ऑस्ट्रेलिया। और चीन की बढ़ती आक्रामकता का मुकाबला करने पर केंद्रित स्वतंत्र और मुक्त हिंद प्रशांत पहल, हिंद प्रशांत पहल पर चारों सदस्य देशों की भागीदारी को बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। चौदहवां क्वेश्चन, निम्न में से किस बैंक ने चरणजीत अत्रा को अपना नया सीएफओ नियुक्त किया है? दोस्तों इस लोगों को आप पहचानते ही होंगे, गलती से हमारे यहां एक इमेज रह गई है। दोस्तों इस बैंक का नाम है एसबीआई। जी हां दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए एसबीआई। और एसबीआई ने चरणजीत अत्रा को अपना नया सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया है। सीएफओ का पद पूर्व डिप्टी एमडी और सीएफओ प्रशांत कुमार को मार्च 2020 में यस बैंक के सीईओ के रूप में नियुक्त किए जाने के बाद यह पद खाली पड़ा था और तब से सी वेंकट नागेश्वर इस पद पर अंतरिम सीएफओ के रूप में सेवा कर रहे थे। और हाल ही में एसबीआई ने चरणजीत अत्रा को अपना नया सीएफओ नियुक्त किया है और यहां आप इमेज में देख सकते हैं, नाम है चरणजीत अत्रा और वो बन गए हैं एसबीआई के सीएफओ। और बात करें एसबीआई की, एसबीआई के वर्तमान अध्यक्ष है रजनीश कुमार। एसबीआई का हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है और एसबीआई प्रतिवर्ष अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? 1 जुलाई को।
पंद्रहवां क्वेश्चन, स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय यानी कि एस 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 अभियान की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार किसको मिला है? याद रखो, स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय और इस श्रेणी में सबसे श्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार गुजरात राज्य को मिला है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी गुजरात राज्य। तो केंद्रीय जल मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और जल राज्य मंत्री रतन लाल कटारिया ने विभिन्न श्रेणियों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वालों राज्यों, जिलों, ब्लॉकों, जीपी यानी कि ग्राम पंचायत को स्वच्छ भारत 2020 पुरस्कारों से सम्मानित किया और इसमें राज्यों की कैटेगरी में हमारे गुजरात राज्य को यह पुरस्कार मिला। और स्वच्छ भारत 2020 पुरस्कारों की तीन श्रेणियों के अंतर्गत प्रदान किए गए कुछ पुरस्कारों की बात करें तो स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान, सामुदायिक शौचालय अभियान और गंदगी से मुक्त अभियान, इन तीन कैटेगरियों में यह पुरस्कार प्रदान किया गया। और इनमें स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय अभियान, इनमें सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार गुजरात को मिला। सामुदायिक शौचालय अभियान और इसमें सर्वश्रेष्ठ राज्य घोषित किए गए उत्तर प्रदेश और गुजरात, जबकि गंदगी से मुक्त अभियान इस कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार तेलंगाना और हरियाणा राज्य को मिला है। क्लियर दोस्तों? और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, महात्मा गांधी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती के उपलक्ष्य में बापू की बात बुलेटिन की शुरुआत किसने की है? बापू की बात बुलेटिन की शुरुआत ऑल इंडिया रेडियो न्यूज ने की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था ए I R news. और इस क्वेश्चन का लगभग सभी दोस्तों ने सही आंसर दिया है और उनमें से कुछ हमारे सब्सक्राइबर फ्रेंड के नाम लेना मैं चाहूंगा, वो है पंचाल कंदर्प, रोहित बलियान, पटेल दिनकर, दीपा चौधरी, प्रिया पटेल, प्रज्वल कांबले फ्रॉम महाराष्ट्र से, विश्व मेवाड़ा और परमार करीना फ्रॉम गिर सोमनाथ से। इन सभी दोस्तों ने इसका सही आंसर दिया। इसी के साथ साथ Bhavna Rohit from Nadiad, Solanki Jayashree from Surendranagar, Sanjay Rathod from Anand, Darshan Dudhrejiya from Amreli से, दीपिका मेवाड़ा फ्रॉम मध्य प्रदेश उज्जैन से डेली आंसर दे रही है, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। प्रतीक परमार फ्रॉम पोरबंदर से, राठवा अंकुश और मित्तल ओडेदरा, इन सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। हमारे और भी सब्सक्राइबर फ्रेंड है वो है राकेश कुमार फ्रॉम उत्तर प्रदेश से, मयूरी भावसार, हेतल पटेल, राजू भाई फ्रॉम गांधीनगर से, मंथन प्रजापति, हनी यादव, रसिक राठौड़, प्रवीण झाला और मेनका चौधरी। इन सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। और दोस्तों आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। लंदन में इंडिया हाउस में क्रांतिकारी केंद्र की स्थापना किसने की थी? दोस्तों लंदन में इंडिया हाउस में क्रांतिकारी केंद्र की स्थापना हमारे किस क्रांतिकारी ने की थी? यह चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और दोस्तों सही आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। दोस्तों आंसर देना मत भूलिएगा। और वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट लगा है तो दोस्तों लाइक तो बनता ही है, लेकिन आपके दोस्तों तक फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस दोस्तों छोटी सी उम्मीद के साथ आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।